नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। कोई नहीं बताएगा, पछताओगे, जान लो गाय के पूंछ के बाल पहनने के 10 गुप्त फायदे। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही सुंदर है। आज की वीडियो की जो जानकारी है, गौ माता के पूंछ के बाल पहनने की गुप्त चमत्कारिक फ़ायदे। यह फ़ायदे जान लिए तो कभी भी आपको कंगाली नहीं सताएगी, कभी भी आपको कुलक्ष्मी नहीं सताएगी, कभी भी आपको जीवन में असफलता नहीं मिलेगी। यह वीडियो ध्यान से देखना। गौ माता को कहा जाता है कि इसके जो पूंछ हैं, इसके अगर छूने मात्र से, स्पर्श करने से पाप का शमन होता है, पाप का नाश होता है। गौ माता समुद्र मंथन से उत्पन्न हुई हैं। जगत कल्याण के लिए देवताओं को अपने शरीर में स्थान दिया, आसन दिए हैं। इसके दूध को अमृत माना जाता है। इसके दूध पीने से समस्त प्रकार की जो बीमारी है दूर हो जाती है। वेदों के अनुसार गौमाता की पूंछ में हनुमान जी का वास होता है, ऐसा वेद शास्त्र में लिखा है। तो आज मैं आप लोगों को जो जानकारी बताऊंगा ये बहुत ही सुंदर है, बहुत ही अच्छे हैं। इसके पूंछ से आज भी बहुत से लोग यानी कि झाड़ा लगाते हैं। किसी को नज़र दोष लगा हुआ है, तंत्र मंत्र की बाधाएं हैं, नज़र उतारना है तो गौमाता की जो पूंछ के बाल हैं इससे झाड़ा लगाने से बुरी नज़र उतर जाते हैं, तत्काल उतरता है। गाय के पूंछ गाय के पूंछ में यानी कि कई देवी देवताओं का वास होता है और साथ ही साथ गाय के यानी कि प्रत्येक अंग में सभी देवताओं का वास होता है। गाय के दूध के से घी, मक्खन, गोबर, गोमूत्र से पंचगव्य बनता है। हजारों रोगों की एकमात्र अचूक दवा है जो गाय की यानी पंचगव्य से बनता है और साथ ही साथ खतरनाक बीमारी से उपचार किया जाता है। तो यह वीडियो बहुत ही सुंदर है। हमारे हिंदू धर्म में पूजनीय माता से भी उच्च स्थान गौ माता के पूंछ की ये बाल का ज़बरदस्त चमत्कारिक एवं दुर्लभ प्रयोग बताऊंगा। अगर आप गौ माता से प्यार करते हैं तो कमेंट बॉक्स में जय गौ माता जरूर लिखना। साथ ही वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। गौ माता के बाल पहनने से क्या चमत्कार मिलते हैं, आइए जानते हैं। तो दुख और दुर्भाग्य से दोनों, ये दोनों, अगर आपके जीवन में आप बहुत दुखी हैं, दुर्भाग्य का सामना कर रहे हैं, आपके जीवन में दुर्भाग्य आ चुके हैं, तो गौ माता के बाल जरूर धारण करें। इससे दुख और दुर्भाग्य दूर होता है। वीडियो के आखिरी में बताऊंगा कि इसे किस प्रकार आपको धारण करना होता है।
कौन से धातु में अगर किसी को अकाल मृत्यु का खतरा बना हो, मृत्यु योग जिनकी कुंडली में काल सर्प दोष हो, पितृदोष लगा हो तो ये दोनों दोष मृत्यु योग बनाते हैं। तो इन योगों से बचने के लिए गौमाता की पूंछ के बाल अवश्य धारण करें। हमारे धर्मशास्त्रों में ऐसा माना जाता है कि गौ माता को ग्रास खिलाने से अन्न धन की कमी नहीं होती है। जो लोग धनवान बनना चाहते हैं, ऐसे में मनोकामना बोलते हुए गौ माता को ग्रास अवश्य खिलाइए। नकारात्मक शक्ति हमेशा आपसे दूर भागेगी। अगर आपको गौ माता की पूंछ की बाल अपने, यानी जो आप पहनते हैं तो नकारात्मक शक्ति कभी भी आपको छू नहीं सकती, आपसे कोसों दूर भागेंगी। मंगल दोष को समाप्त करने के लिए, सही कि इसको समाप्त करने के लिए, जैसे कि विवाह में रुकावट आ रही है या आने से दूर करने के लिए गौ माता की पूंछ के बाल धारण अवश्य करना चाहिए। रक्त संबंधित बीमारी हो या फिर किसी भी प्रकार के रोग हो, पुरानी से पुरानी बीमारी हो तो गौ माता की पूंछ के बाल पहना देने से लाभ मिलता है, क्योंकि गौ माता की पूंछ में हनुमान जी का वास है। हनुमान जी महाराज मंगल के प्रतीक माने जाते हैं। मंगल से रक्त संबंधित बीमारी होती है तो ये रक्त संबंधित बीमारी को भी दूर करने का काम करती है। गौ सेवा से दुर्भाग्य दूर होता है। गौ से यानी गौ माता की सेवा करना शुरू करते रहें तो कैसे भी दुर्भाग्य हो, दुर्भाग्य दूर हो जाते हैं। लक्ष्मी जी की कृपा होती है। इसके पूंछ धारण करने के जो बाद हनुमान जी महाराज की कृपा अवश्य प्राप्त होती है। अगर साक्षात माता कामधेनु का भी कृपा आपको मिल जाता है, सदा ये तीनों आपके ऊपर प्रसन्न रहेंगे। तो कौन सी गौ माता की पूंछ के बाल धारण करें, आइए इस वीडियो में जानते हैं। तो आपको अगर लाल रंग की गाय मिल जाए या सफ़ेद रंग की गाय मिल जाए, यानी लाल सफ़ेद दोनों मिल जाए, तो आपको इस कलर की गाय मिले तो इसके पूंछ के बाल आप जो है धारण कर सकते हैं। किस प्रकार से धारण करना है, देखिए, इसे हमेशा तांबे की ताबीज, यानी तांबे का जो धातु होता है उसे ले लीजिए, तांबे की ताबीज बनवा कर पांच तुलसी के पत्र के साथ थोड़ा सा सिंदूर डाल करके मंगलवार के दिन आप धारण करना होता है। आपको अंततः लाभ जरूर मिलेगा। वीडियो में हमने जितने भी गुप्त प्रयोग बताए हैं आपको प्राप्त हो जाएंगे। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस जानकारी को अपने तक सीमित न रखें, आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। इससे ज़्यादा से ज़्यादा यानी अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ, जो भी रिश्तेदार है सबको, सबके साथ शेयर करिएगा। और साथ ही साथ आप वीडियो को लाइक शेयर करके और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय माँ लक्ष्मी।